इतिहास ये है कि जो भी व्यक्ति वाइल्ड कार्ड से जाता है, ये शो आज से नहीं चल रहा है, अप्रोक्स 16 सालों से चल रहा है। लगातार इस 16 सालों से इसका जो संचालित कर रहे हैं, इसको संचालन कर रहे हैं सलमान खान, उनका जो देखा गया है कि अभी तक जो भी वाइल्ड कार्ड से एंट्री किए हैं वो आज तक इस शो को नहीं जीत पाए हैं। लेकिन जो कि दो या तीन हफ्ते के लिए जाते हैं elvish yadav, और जो कि वाइल्ड कार्ड से एंट्री इनकी होती है और ये जीत जाते हैं। और वाइल्ड कार्ड से आया है, 16 साल का ये सफ़र रहा है और 16 साल के Bigg Boss के सफ़र में पहली बार कोई व्यक्ति आता है वाइल्ड कार्ड के माध्यम से और ये जो ओटीटी फिनाले है वहां तक का सफ़र तय करता है और 25 लाख रुपए जीत करके जाता है। लेकिन अनुमान ये लगाया जाता था कि बिहार की बेटी मनीषा है, जो मनीषा रानी है वो जीतेगी। ये भी अनुमान लगाया जाता था कि अभिषेक है वो भी मतलब बहुत ही मजबूती से खेला है तो वो भी जीत सकता था। लेकिन यहाँ पर बहुत ही कम समय के लिए elvish yadav आते हैं और ट्रॉफी के साथ साथ 25 लाख रुपए और इतनी बड़ी जो तमाम लोगों के आशीर्वाद के साथ वो जीतते हैं। यार मैं हूं सैफ, आप देख रहे हैं News4Citizen। ओटीटी फिनाले यानी Bigg Boss OTT फिनाले जो था आज कंप्लीट हुआ और ऐसी स्थिति में देखा ये गया कि एक एक करके जितने भी कैंडिडेट थे एक एक करके सब साइड होते चले गए। लेकिन जो एक एक करके जब साइड होते लोग चले गए, जैसे कि मनीषा रानी पे बहुत लोगों का आ, ये था कि मनीषा रानी जीतेंगी क्योंकि बिहार से है और बिहार से लोगों का एक जुड़ाव था मनीषा रानी को लेकर के। मनीषा रानी लगातार आ, उसमें अपना एक अलग ही तरह का जलवा बिखेर रही थी। ठीक उसी तरह से अभिषेक अपना जलवा बिखेर रहे थे और अभिषेक को भी ऐसा देखा जा रहा था कि अभिषेक जीत सकते हैं। लेकिन ऐसी स्थिति में जीतते हैं कौन? elvish yadav. और elvish yadav को लेकर के तमाम यूट्यूबर, जितने भी यूट्यूबर थे सब आ, यही लगा रहे थे कि हमारा जो elvish yadav है, यूट्यूबर एक फैमिली है, यूट्यूबर के जितने लोग हैं सब ये चाहते थे कि elvish yadav जीते। ठीक उसी तरह जितने भी यादव समाज के लोग थे, एक कम्युनिटी थी, वो तमाम कम्युनिटी जो एक कम्युनिटी थी वो कम्युनिटी मिलकर के सभी उसमें के लोग चाहते थे कि elvish yadav जीते। उसके साथ साथ और भी जो कम्युनिटी थी, जैसे ऐसा नहीं है कि elvish yadav के साथ सिर्फ यादव समाज ही थे, जितने भी समाज थे तमाम लोगों ने उन्हें ये जो आ, Bigg Boss फिनाले था उसको जिताने का काम किया है। लेकिन आपको बता दें कि ऐसी स्थिति ये देखी गई है कि जब ये जीतते हैं, इनके जीतने का कारण और ये एक इतिहास है, इतिहास ये है कि जो भी व्यक्ति वाइल्ड कार्ड से जाता है, ये शो आज से नहीं चल रहा है, अप्रोक्स 16 सालों से चल रहा है। लगातार इस 16 सालों से इसका जो संचालित कर रहे हैं, इसको संचालन कर रहे हैं सलमान खान, उनका जो देखा गया है कि अभी तक जो भी वाइल्ड कार्ड से एंट्री किए हैं वो आज तक इस शो को नहीं जीत पाए हैं। लेकिन जो कि दो या तीन हफ्ते के लिए जाते हैं elvish yadav, और जो कि वाइल्ड कार्ड से एंट्री इनकी होती है और ये जीत जाते हैं और जीत करके ये इतिहास रच देते हैं। इतिहास अपने आप में एक बहुत बड़ा इतिहास है, क्योंकि आपने देखा कि कहा था अभिषेक ने कि जो भी वाइल्ड कार्ड से आया है आज तक वो जीतने में असक्षम रहा है, नहीं जीत पाया है। लेकिन देखने को ये मिला कि जो वाइल्ड कार्ड से आया है, 16 साल का ये सफ़र रहा है और 16 साल के बिग बॉस के सफ़र में पहली बार कोई व्यक्ति आता है वाइल्ड कार्ड के माध्यम से और ये जो ओटीटी फिनाले है वहां तक का सफर तय करता है और 25 लाख रुपए जीत करके जाता है। लेकिन अनुमान ये लगाया जाता था कि बिहार की बेटी मनीषा है, जो मनीषा रानी है वो जीतेगी। ये भी अनुमान लगाया जाता था कि अभिषेक है वो भी मतलब बहुत ही मजबूती से खेला है तो वो भी जीत सकता था। लेकिन यहाँ पर बहुत ही कम समय के लिए elvish yadav आते हैं और ट्रॉफी के साथ साथ 25 लाख रुपए और इतनी बड़ी जो तमाम लोगों के आशीर्वाद के साथ वो जीतते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि लगातार जो अभिषेक थे और मनीषा रानी थी, पूजा थी, बेबिका थी, तमाम लगातार अप्रोक्स दो महीने से खेल रही थी, लेकिन ये तमाम लोग जीतने में असक्षम रहे। लेकिन एक लड़का आता है, हरियाणा का रहने वाला है और वो इस तरह से जीत करके एक इतिहास रच देता है, बिग बॉस के दुनिया में एक इतिहास रचता है और इस बात को दर्शाता है कि कोई भी व्यक्ति कमज़ोर नहीं है। अगर उनके पास कम समय मिले, जितना समय मिला उतना ही समय में अपने आप को इतनी मजबूती तरीके से दर्शाना है कि लोग इतिहास आपको याद रखे। इतिहास इसलिए भी आपको याद रखे कि आपको कम समय में बेहतर करना है। एक किसी ने बहुत बड़े जो राइटर है उन्होंने कहा था कि कम समय में ज़्यादा करना है और मजबूती से करना है और इतिहास रचना है। ठीक उसी तरह से इन्होंने आए और कम समय में इतना बड़ा इतिहास रच के और चले गए। ऐसी तमाम खबरें जो देख रहे थे आप News4Citizen के माध्यम से देख रहे थे। आपको बता दें कि हम लगातार जो अभी लगातार लास्ट आज चौदह तारीख है, चौदह अगस्त है और चौदह अगस्त को इसका लास्ट यानी कि फाइनल था और जो बिग बॉस फिनाले जो आज लास्ट था उसका आखिरी दिन था। और ऐसे में जो जीते हैं elvish yadav, हमने एक एक करके तमाम खबरों को आपके समक्ष रखा है। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करें। जब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।